बाबा बागेश्वर के नाम से जाने जाने वाले कथावाचक dhirendra shastri फिलहाल बिहार में हैं। इस बीच पटना से एक खबर सामने आ रही है, जहां पर बाबा बागेश्वर के नाम से जाने जाने वाले dhirendra shastri के पोस्टर्स पर कालिख पोती गई है। जानकारी के अनुसार dhirendra shastri के पोस्टर्स पर चेहरे पर कालिख पोती गई। इन पोस्टर्स पर 420 और चोर तक लिख दिया गया। रात के अंधेरे में असामाजिक तत्वों ने ये काम किया है। सभी चौक चौराहों पर लगे पोस्टर्स पर इसी तरह से कालिख पोती गई है। गौरतलब है कि बुधवार को dhirendra shastri की ओर से बिहार में हनुमंत कथा का चौथा और आखिरी दिन है। वहीं दूसरी ओर जिस होटल में dhirendra shastri ठहरे हैं वहां पर भारी भीड़ लगी हुई है और पोस्टर्स पर कालिख पोतने पर लोगों ने कहा कि कोई पागल होगा जो पोस्टर्स पर कालिख पोतेगा। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि जो सनातन का विरोध करेगा उसे देश में रहने का अधिकार नहीं। वहीं dhirendra shastri के पोस्टर पर कालिख पोतने के मामले में राजद ने इसे भाजपा की साजिश करार दिया। राजद प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव ने बयान में कहा कि ये BJP की साजिश हो सकती है, ऐसा काम नहीं करना चाहिए और सरकार को इसकी पूरी जांच करवानी चाहिए। साथ ही सीसीटीवी फुटेज खंगाले जाएंगे, जो भी दोषी होगा पुलिस उस पर कार्रवाई करेगी। गौरतलब है कि बिहार में dhirendra shastri की ओर से कथा का आयोजन किया गया है। इस दौरान काफी ज्यादा भीड़ बढ़ने से एक दिन के लिए कथा स्थगित भी कर दी गई थी। इसी वजह से बिहार की सियासत भी गर्मा गई थी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम देश दुनिया की खबरों के लिए आप हमारे चैनल Lokmat Hindi पर बने रहें।